Good morning everyone, welcome to my YouTube channel exam hunt. तो गाइस कैसे हैं आप सभी? गाइस आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करने से पहले कल का प्रश्न देखेंगे और फिर आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करेंगे। और अगर आपको वीडियो में कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए गाइस पहले हम कल का प्रश्न देख लेते हैं। तो कल का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विभाग ने हाल ही में अपना एक नया ई फाइलिंग पोर्टल लॉन्च किया? Which of the following department has recently launched its its new e filing portal? A option है शिक्षा विभाग, एजुकेशन डिपार्टमेंट, बी ऑप्शन है विद्युत विभाग, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट, सी ऑप्शन है आयकर विभाग, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, या डी ऑप्शन है सांस्कृतिक विभाग, कल्चरल डिपार्टमेंट। तो गाइस जिन्होंने इसका आंसर राइट और सबसे पहले दिया वो हैं प्राची श्रीवास्तवा जी। इन्होंने इसका राइट और सबसे पहले आंसर किया। तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, आयकर विभाग, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। तो आइए इसके बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। आयकर विभाग ने हाल ही में अपना नया e file e filing portal launch किया, जिसका उद्देश्य देश के करदाताओं को सुविधा के साथ साथ आधुनिक और निर्बोध अनुभव प्रदान करना है। कर करदाताओं की मदद के लिए इस पोर्टल ने एक नया कॉल सेंटर नंबर भी दिया गया है। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अब हम अपनी आज की सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे। आज की सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, किस देश ने दूसरी बार कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी की? Which country hosted the Copa America football tournament of tournament for the second time? A option है ब्राज़ील, बी ऑप्शन है इजराइल, सी ऑप्शन है जापान, या डी ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ दीज। तो गाइज आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ब्राज़ील। तो आइए इसके बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। ब्राज़ील देश ने दूसरी बार कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट की मेज़बानी की। दक्षिण अमेरिका की फुटबॉल संस्थान कॉनमेबोल ने इससे पहले इस फुटबॉल टूर्नामेंट की मेज़बानी अर्जेंटीना और कोलंबिया को सौंपी थी। इस इसका उद्घाटन मैच ब्राज़ील और वेनेजुएला के बीच तेरह जून को ब्राज़ील के माने ग्रिंचा स्टेडियम में खेला जाएगा। ब्राज़ील की राजधानी का क्या नाम है? तो ब्राज़ील की राजधानी का नाम ब्रालेशिया है। ब्राज़ील देश की मुद्रा का क्या नाम है? तो ब्राज़ील देश की मुद्रा का नाम है ब्राज़ीलियन रियल। ब्राज़ील देश के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? तो ब्राज़ील देश के वर्तमान प्रेसिडेंट जैर बोलसोनारो हैं। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। किस केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल ने उपराज्यपाल ने योन टैब योजना 2021 शुरू की? The lieutenant governor of which union territory launched the Yon Tab scheme 2021? A option है Jammu and Kashmir, B option है गोवा, सी ऑप्शन है लद्दाख या डी ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ दीज। तो गाइस आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी लद्दाख। तो आइए इसके बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के उपराज्यपाल आर के माथुर ने यौन टैब योजना 2021 शुरू की। यौन टैब योजना के तहत कक्षा 9 से 12 तक बारह हज़ार तीन सौ सत्रह छात्रों को टैबलेट वितरित किए। इन टैबलेट में ऑनलाइन और offline text book, video lecture और लाइव क्लासेस इनबिल्ट किए गए हैं। लद्दाख के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन हैं? तो लद्दाख के वर्तमान मुख्यमंत्री जमयंग टेसरिंग नामग्याल हैं। लद्दाख की राजधानी का क्या नाम है? तो लद्दाख की राजधानी का नाम लेह और कारगिल है। लद्दाख के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो लद्दाख के वर्तमान गवर्नर आर के माथुर जी हैं। तो गाइज अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्बिया देश ने भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया? Who has been appointed as the new ambassador of India to the country of Serbia? A option है गगन रावत, बी ऑप्शन है संजीव कोहली, सी ऑप्शन है जगपाल सिंह या डी ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ दीज। तो गाइज आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइज, इसका राइट आंसर है option number B Sanjeev Kohli. तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। सार्बिया देश ने भारत के नए राजदूत के रूप में संजीव कोहली को नियुक्त किया। संजीव कोहली वर्तमान में तंजानिया देश के भारत के उच्चायुक्त के रूप में कार्यरत हैं। संजीव कोहली ने उन्नीस सौ चौरासी बैच के कर्नाटक कैडर कैडर के आईएएस अधिकारी हैं, जो कि विदेश मंत्रालय के अध्यक्ष पद पर कार्यरत रह चुके थे। सार्बिया की राजधानी का क्या नाम है? तो सार्बिया की राजधानी का नाम बेलग्रेड है। सार्बिया के सार्बिया देश के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? तो सार्बिया देश के वर्तमान प्रेसिडेंट एलेक्स अलेक्सांडर व्यूस व्यूसिस हैं। सार्बिया देश की मुद्रा का क्या नाम है? तो सार्बिया देश की मुद्रा का नाम दीनार है। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
कालीपट्टनम रामाराव का निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? Kalipatnam Ramarao has passed away, what was he a famous? A option है वैज्ञानिक, साइंटिस्ट थे, बी ऑप्शन है कवि, पोएट थे, सी ऑप्शन है राजनेता, पॉलिटिशियन थे, या डी ऑप्शन है लेखक, ऑथर थे। तो गाइस आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पोएट थे, कवि थे। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जान लेते हैं। तेलुगु कहानीकार, कवि और केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित कालीपट्टनम रामाराव का आंध्र प्रदेश के श्रीकाकुलम में छियानवे वर्ष की आयु में निधन हुआ। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में कालीपट्टनम रामाराव को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कालीपट्टनम रामाराव ने टूमीडी के नाम से भी जाना जाता है। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। डिजिटल बिजनेस एंड टेक्नोलॉजी के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the new president of digital business and technology? A option है तरुण यादव, बी ऑप्शन है दिवाकर जैन, सी ऑप्शन है राजेश नाम्बियार और डी ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं, नन ऑफ दीज। तो गाइस आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है option number C, Rajesh Nambiar. तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। Digital business and technology D B N T के अध्यक्ष पद पर राजेश नाम्बियार को नियुक्त किया गया। Rajesh Nambiar digital business and technology D B N T के वर्तमान अध्यक्ष मैकल, मैलकम फ्रैक की जगह लेंगे। Digital business and technology D B N T का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। गाइज अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आपको हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अब हम अपना एक स्पेशल क्वेश्चन देखेंगे जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। कितने वर्ष 2021 का international business book of the year award जीता? Who won the International Business Book of the Year Award 2021 award? A option है नितिन राकेश, बी ऑप्शन है जेरी वेंट, सी ऑप्शन है ऑप्शन ए और बी दोनों, या डी ऑप्शन है कृष्ण मुरारी गौड़। तो गाइस आपको इसका आंसर हमें कमेंट करके बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो गाइस अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो में कहीं भी थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। तो चलिए गाइस आज के लिए बस हम इतना ही।
अपना ख्याल रखिए और अपने साथ अपनों का भी ख्याल रखिए। और गाइज़ अगर कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो आप हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जुड़ जाइए। तो चलिए गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much everyone, have a good day, take care, bye bye, thank you so much.